बच्चों, ये वीडियो मैं पार्ट वाइज बना रहा हूँ। यदि आपको इस चैप्टर के सारे वीडियोस पार्ट वन से लास्ट पार्ट तक देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। प्लेलिस्ट देखने के लिए वीडियो के नीचे यहाँ क्लिक करें, आपको होम वीडियो प्लेलिस्ट दिखेगा। अब आप यहाँ क्लिक करें प्लेलिस्ट बटन पर, तो आपको ये प्लेलिस्ट दिखेगा। यदि आपको और भी प्लेलिस्ट देखने हैं तो आप यहाँ क्लिक करें, उसके बाद आप यहाँ क्लिक करें तो आपको ये सारे प्लेलिस्ट दिख जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट हैं। अब आपको जो चैप्टर पढ़ना है वहां क्लिक करें तो आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पूरा वीडियो मौजूद है और आप इसे पढ़ सकते हैं।
यह वीडियो विज्ञान क्लास नाइन अध्याय छः ऊतक का पार्ट फोर है, तो पार्ट थ्री तक आप जरूर देख लें। पार्ट थ्री में हम लोगों ने जंतु ऊतक के क्लासिफिकेशन को एक बार देखा था और वहां पर एपिथेलियमी ऊतक को पूरा अच्छे से पढ़ लिया है। तो हम लोगों ने देखा था कि जंतु ऊतक को चार प्रकार से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। सबसे पहला एपिथेलियमी, दूसरा है संयोजी, तीसरा क्या है पेशी और चौथा क्या है तंत्रिका। तो इस वीडियो में हम लोग संयोजी ऊतक के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो संयोजी ऊतक को हम लोग इस तरीके से उसके कुछ पॉइंट्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो संयोजी ऊतक होता है वह शरीर के विभिन्न अंगों को बांधना, आधार प्रदान करना तथा पैकिंग करने का कार्य करता है। तो यहाँ पर आपको संयोजी ऊतक, जैसे कि उदाहरण स्वरूप आप लोग खून का उदाहरण ले लेंगे, ब्लड का उदाहरण ले लेंगे, तो ये सारे शरीर को क्या करता है, ये सारे शरीर को एक दूसरे से जोड़ने का कार्य करता है। यदि हम लोग हड्डी का बात करें, अस्थि का बात करें, तो ये सारे शरीर को क्या करता है, एक स्ट्रक्चर प्रदान करता है, जो भी क्या है एक संयोजी ऊतक का उदाहरण है। तो यदि एक एक उदाहरण को हम लोग देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे तरीके से ये धीरे धीरे समझ में आएगा। तो धीरे धीरे करके मैं सारे चीज़ों को आपको पढ़ा रहा हूँ, तब आपको ये संयोजी ऊतक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। लेकिन मुख्य रूप से आपको क्या करना है, इसको याद करना है। तो प्रत्येक के बारे में चार पांच पॉइंट्स आपको याद कर लेने हैं। तो संयोजी ऊतक में मैंने आपको सिखाया था कि अलग-अलग प्रकार के संयोजी ऊतक है, जैसे कि तरल संयोजी ऊतक है, कंकाली संयोजी ऊतक है, गर्तिका में संयोजी ऊतक है, फिर आपका वसा में संयोजी ऊतक है। और यहाँ पर मैंने यह भी बताया था कि जो तरल संयोजी ऊतक है उसमें रक्त आ जाता है, लसिका आ जाता है, जो कि आपको यहाँ पर नहीं पढ़ाया गया है। कंकाली में अस्थि और उपास्थि आ जाता है, गर्तिका में, में कंडरा और स्नायु आ जाता है। ठीक इसी तरीके से एरियोलर और एडिपोज भी हम लोगों को पढ़ना है। तो सबसे पहले तो आपको ये सारे याद कर लेना है, इन सब चीज़ों को याद करना क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो हम लोगों ने क्या देखा कि जो संयोजी ऊतक है वह शरीर के विभिन्न अंगों को बांधने का कार्य करेगा, आधार प्रदान करने का काम करेगा, पैक करने का कार्य करेगा। जैसे आधार प्रदान करने का कार्य करेगा तो अस्थि, हमारे शरीर का जो अस्थि पंजर है वो हमारे शरीर को क्या देता है, आधार देता है। ठीक इसी प्रकार से कंडरा और स्नायु के बारे में बात करेंगे जो कि शरीर को क्या करेगा, बांधने का कार्य करेगा। और इस तरीके से एडिपोज एरोलर का बात करेंगे जो कि हमारे शरीर को क्या करेगा, पैक करने का कार्य करेगा। तो इन सब चीजों को एक एक करके हम लोग को अब देखना है। तो यहाँ पर हम लोग यह देखेंगे जो संयोजी ऊतक है उसमें जो कोशिकाएं होती हैं वह एक दूसरे से पूरा बंधी हुई नहीं रहती है, बल्कि वो मैट्रिक्स में धसी होती हैं। तो सेल आपस में कम जुड़ी होती हैं तथा अंतरकोशिकीय अधात्री, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, मैट्रिक्स में धसी होती है। तो यहाँ पर आप जो भी देखेंगे उसमें आप देखेंगे कि मैट्रिक्स होगा, उसी में कुछ सेल क्या होगा, धंसा होगा और इसका निर्माण करेगा। अब यहाँ देख लेते हैं कि यह जो मैट्रिक्स है वह जेली की तरह हो सकता है, तरल हो सकता है, सघन या कठोर हो सकता है। तो अलग-अलग जो यहाँ संयोजी ऊतक है उसके अनुसार ये जो अधात्री है वह भी क्या होगा, अलग-अलग होगा। कुछ क्या हो सकता है, तरल हो सकता है, जैसे आप देख सकते हैं रक्त में हम लोग पढ़ने वाले हैं। कुछ क्या हो सकता है, कठोर हो सकता है, जैसे कि हम लोग हड्डी में पढ़ेंगे, अस्थि में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं अब रक्त के बारे में। सबसे पहला क्या है, रक्त। तो रक्त क्या है, एक तरल संयोजी ऊतक है। रक्त क्या है, एक तरल संयोजी ऊतक है और इस रक्त में दो भाग होते हैं। सबसे पहला भाग होता है प्लाज्मा, जो कि एक मैट्रिक्स है, और दूसरा क्या होता है उसमें सस्पेंडेड पार्टिकल्स। तो इसी प्लाज्मा में जो कि तरल होता है उसी में जो कोशिकाएं होती हैं, जैसे कि लाल रक्त कणिकाएं हो गई, श्वेत रक्त कणिकाएं हो गई, ब्लड प्लेटलेट्स, वो उसी में धंसे हुए रहते हैं। इस प्रकार आप इसको समझ सकते हैं। तो यहाँ प्लाज्मा जो होता है उसमें प्रोटीन होता है, जल का मात्रा होता है, प्रोटीन होता है, साल्ट होता है, हार्मोन होता है, साल्ट मतलब लवण होता है, यहाँ हार्मोन होता है। तो ये सारे चीज़ प्लाज्मा में रहता है और उसी प्लाज्मा में ये रक्त कणिकाएं वहाँ पर पाई जाती हैं। तो सबसे पहला हो गया लाल रक्त कणिकाएं, दूसरा क्या हो गया श्वेत रक्त कणिकाएं, जिसको ब्लड व्हाइट ब्लड कॉर्पस्कल्स हम लोग नाम जानते हैं। तीसरा क्या हो गया आपका ब्लड प्लेटलेट्स। तो ये सारा भी वहां पर पाया जाता है। एक चीज आपको याद कर लेना कि जो ब्लड प्लेटलेट्स है वो ब्लड को थक्का जमाने में कार्य करता है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका कट गया तो ये ब्लड यहाँ पर थक्का जम जाएगा और यह खून बंद हो जाता है। तो वो कैसे होता है, ब्लड प्लेटलेट्स के कारण होता है। तो जितना इंफॉर्मेशन दिया गया उतना ही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। तो इसका कार्य क्या होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो रक्त है हमारे शरीर में ऊपर से नीचे तक विभिन्न पदार्थों को ट्रांसपोर्ट का कार्य करता है, उसको एक जगह से दूसरी जगह संवहन का कार्य करता है। जैसे कि आरबीसी आप जानते हैं कि ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरी जगह ले जाएगा। ठीक इसी प्रकार से पचा हुआ जो भोजन है वह शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक रक्त के द्वारा जाएगा। हमारे शरीर में बहुत सारे व्यर्थ पदार्थ, उत्सर्जी पदार्थ या हानिकारक पदार्थ बनते हैं, वह भी रक्त के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह लाए जाते हैं। फिर बॉडी के बाहर उसको फेंकने में रक्त मदद करेगा, मतलब रक्त उसको किडनी तक ले जाएगा, वहां से उस रक्त को छाना जाएगा और गंदगी को यूरिन के थ्रू बाहर निकाला जाएगा। हमारे शरीर में विभिन्न भागों में हार्मोन का स्राव होता है जो कि हमारे शरीर के विभिन्न क्रियाओं को संचालित करते हैं, तो उन हार्मोन को भी एक जगह से दूसरी जगह कौन ले जाता है, ये रक्त ही ले जाता है। इसके बाद आप देख सकते हैं अस्थि है और उपास्थि है। तो नेक्स्ट हम लोग देख सकते हैं कंकाली, इसमें अस्थि और उपास्थि। तो अस्थि आप जानते हैं हड्डी जो अस्थि है, और उपास्थि जैसे ही कान में क्या है उपास्थि है, नाक में यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या है उपास्थि है। तो अस्थि और उपास्थि से आप बहुत अच्छे से परिचित हैं। तो अस्थि बहुत मजबूत होता है, इसको हम लोग मोड़ नहीं सकते हैं, जबकि उपास्थि क्या होता है लचीला होता है, ये आप जानते हैं। अब हम लोग यदि अस्थि को देखें तो यह अस्थि पंजर बनाता है, मांसपेशियों को सहारा देता है, अंगों को सहारा देता है, हमारे शरीर को एक स्ट्रक्चर दे रहा है, जिससे कि वहाँ पर अंग और अंग तंत्र लगे हुए हैं, मांसपेशी उसमें लगा हुआ है। तो ये सब किसके कार्य हैं, अस्थि के कार्य हैं। यह मजबूत होता है तथा कठोर होता है। और इसके बाद हम लोग को यह सीखना है इसमें कि इसका जो मैट्रिक्स होता है जिसमें सेल धंसे होते हैं वह कैल्शियम और फास्फोरस का बना होता है, जो कि बहुत ही कठोर होता है इसका मैट्रिक्स। इसके बाद यदि हम लोग उपास्थि का बात करें तो उपास्थि में सेल्स के बीच में जो स्थान होता है वो पर्याप्त बहुत ज़्यादा होता है, और साथ ही साथ ये जो उपास्थि वह लचीला होता है, यह मैंने बताया। लेकिन इसका जो मैट्रिक्स है उसमें शर्करा और प्रोटीन की अधिकता होती है। यहाँ उपास्थि जो अस्थियों का जोड़ है उसको भी चिकना बनाने में उपास्थि का उपयोग, मतलब वह वहाँ पर प्रेजेंट होता है। जैसे अस्थियों का जहाँ जोड़ है तो जोड़ पर जो हड्डी है आपका उसको चिकना बनाने में, उसको चिकना बनाने में भी वहां पर क्या लगा रहता है, उपास्थि लगा रहता है। तो ये दो तीन पॉइंट आप उपास्थि के बारे में भी जान सकते हैं। अब हम लोग बात करें यदि दो हड्डियां हैं जोड़ों पर, जैसे आप देख सकते हैं दो हड्डियां हैं, तो दो हड्डियों को जोड़ने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कंडरा, ये कंडरा नामक ये संयोजी ऊतक क्या करता है, दो हड्डियों को जोड़ने का कार्य करता है। और साथ ही साथ यह लचीला होता है और मजबूत होता है, लेकिन इसमें अधात्री यानी कि मैट्रिक्स क्या होता है, कम होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको आता है, कंडरा और स्नायु में अंतर को स्पष्ट करें। तो यहाँ पर आपको लिखना है कि दो हड्डियों के बीच जोड़ने का जो कार्य करता है, जो संयोजी ऊतक जो हड्डियों को दो जोड़ों के बीच जोड़ों को जोड़ने का कार्य करता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं कंडरा। लेकिन आप देखेंगे जो हड्डी है उससे ये मांसपेशियां लगी हुई हैं। आप देख सकते हैं ये मांसपेशियां हड्डियों से जुड़ी हुई होती हैं और उसको जोड़ने के लिए जो संयोजी ऊतक कार्य करता है वह है वह है मांसपेशी, सॉरी वह है स्नायु। तो स्नायु जो स्नायु संयोजी ऊतक है वह अस्थि को मांसपेशी से जोड़ने में मदद करता है और यह लचीला होता है। यह तथा यह सीमित रूप से लचीला होता है, उतना लचीला नहीं होता है, और ये रेशेदार ऊतक का बना होता है। तो ये आप दोनों में अंतर लिख सकते हैं।
तो लास्ट दो आप दे सकते हैं, एरियोलर और लास्ट क्या है, एडिपोज। तो ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे जरूर एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। तो एरियोलर संयोजी ऊतक यह त्वचा और मांसपेशियों के बीच रक्त नलिका के चारों ओर नसों और अस्थि मज्जा में पाया जाता है। तो आपसे यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि यह अंगों के भीतर खाली जगह को भरने के लिए कौन सा ऊतक होता है। तो इसके उत्तर में आपको क्या लिखना है, एरियोलर। जो अंगों के बीच, आप जान रहे हैं हमारे अंगों के बीच में काफी खाली स्थान होता है, तो उसको भरने के लिए किस ऊतक का उपयोग, कौन सा ऊतक होता है वहां पर, तो हम लोग को लिखना है एरियोलर ऊतक। तो जो एरियोलर ऊतक होता है वह त्वचा और मांसपेशियों के बीच में भी पाया जाएगा, रक्त नलिकाओं के चारों ओर और नसों और अस्थि मज्जा में भी यह पाया जाता है। तो यह ऊतक क्या करेगा, जो हमारे भीतर के अंग हैं उनमें जो खाली स्थान है उसको भी भरने का कार्य करता है। यह आंतरिक अंगों को सहायता भी देता है और यह ऊतकों की मरम्मत करने में भी मदद करता है। ये सारे पॉइंट्स आपको लिखने हैं और इसमें ये पॉइंट आपको बहुत ही महत्वपूर्ण रूप से लिखना है। और एक और प्रश्न जो एडिपोज टिश्यू के लिए आता है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, वसा में ऊतक के नाम से जानते हैं। तो वसा का संचय किस ऊतक में होता है, तो आपको सीधे सीधा लिखना है एडिपोज टिश्यू, यानी कि वसा में ऊतक में वसा का संचय होता है। तो इसका जो कोशिका होता है उसमें वसा की गोलिकाएं होती हैं, जिसमें फिर वसा का संचय होता है, जो कि हम लोगों को ठंडे से बचाव भी करता है। यह आंतरिक अंगों के बीच पाया जाता है और वसा का संचय करता है। तो इस प्रकार से संयोजी ऊतक हो गया। अब बचता है पेशीय ऊतक और तंत्रिका ऊतक। तो हम लोग इसको अपने नेक्स्ट के वीडियो में करने वाले हैं, जो कि हमारा लास्ट वीडियो होगा। तो मैं मिल रहा हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।